Hey everybody, this is Anamika and you are watching Pathshala Rishikesh. Happy New Year to all of you. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड चार धाम के बारे में, जानेंगे इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और कुछ ऐसी जानकारी जो आपको जनरली भी पता होनी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन का आंसर आप देने की कोशिश करेंगे कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन क्या है वो पढ़ लेते हैं। Who is the last Tirthankar यानी कि फॉर्ड मेकर ऑफ जैनिज्म, यानी कि जैनिज्म के अंतिम तीर्थंकर कौन हुए, उनका आपको नाम बताना है। चार आपके पास ऑप्शन है। आप बोलेंगे कि हम चार धाम के बारे में पढ़ रहे हैं, ये क्वेश्चन क्यों है, तो वो अभी अभी आपको आगे पता चलेगा। तो फिलहाल हम शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। पहले हम पढ़ेंगे बद्रीनाथ के बारे में और फिर पढ़ेंगे केदारनाथ के बारे में। मतलब आज की वीडियो बद्रीनाथ और केदारनाथ पे होने वाली है। अगली जो वीडियो आएगी वो आपकी गंगोत्री और यमुनोत्री के बारे में होने वाली है। तो अभी हम फिलहाल बद्रीनाथ के बारे में पढ़ लेते हैं। बद्रीनाथ जो टेम्पल है या जिसको बद्रीनारायण टेम्पल भी बोला जाता है, एक हिंदू टेम्पल है, एक हिंदू टेम्पल है जो जो कि डेडिकेटेड है आपके लॉर्ड विष्णु को, यानी कि भगवान विष्णु को डेडिकेटेड है, जो कि कहाँ पे सिचुएटेड है, आपके बद्रीनाथ डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड में सिचुएटेड है। ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रख लेंगे कहाँ पे है, बद्रीनाथ डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड। जो आपका बद्रीनाथ टेम्पल है वो बेसिकली वैसे तो हिंदू टेम्पल माना जाता है, हिंदू लोग वहाँ पे वर्शिप करने जाते हैं। लेकिन और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जो आपके जैन रिलीजन वाले होते हैं, यानी कि जो जैन धर्म के लोग हैं, वो भी यहाँ पे वर्शिप करने जाते हैं। क्यों जाते हैं? क्योंकि जो आपके जैन धर्म के पहले तीर्थंकर हुए, जिनका नाम क्या है, ऋषभदेव। जैन धर्म के ये पहले तीर्थंकर थे, इसीलिए आपको क्वेश्चन पूछा गया था कि जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर कौन हुए। तो जो ये जैन धर्म के पहले तीर्थंकर थे जिनका नाम था ऋषभदेव, वो भगवान विष्णु को यानी कि वैष्णव धर्म को फॉलो करते थे। तो उसके बाद से ही जो जैन धर्म के लोग हैं वो आपके बद्रीनाथ टेम्पल में वर्शिप करने जाते हैं। तो ये आप ध्यान रख लेंगे। जो आपका बद्रीनाथ टेम्पल है ये बेसिकली छः महीने के लिए खोला जाता है, मतलब यहाँ के कपाट छः महीने के लिए खुलते हैं। कौन से वो छः महीने हैं? आपके एंड ऑफ अप्रैल, मतलब अप्रैल के अंत में कपाट खोल दिए जाते हैं और नवंबर के शुरुआत में बंद कर दिए जाते हैं। क्यों बंद होते हैं? क्योंकि वहाँ पे आपकी भारी बर्फबारी हो जाती है उसके बाद, तो इतना पॉसिबल नहीं होता कि उसके बाद तीर्थ यात्री जो हैं वहाँ जा सके, तो इसलिए कपाट बंद रहते हैं अगले छः महीने के लिए। ठीक है, आपका कहाँ पे प्रेजेंट है? चमोली डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड में आपका के बद्रीनाथ सिचुएटेड है। कौन सी नदी के किनारे है? अलकनंदा नदी के किनारे है। ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, याद कर लेंगे आप। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपका एक फेस्टिवल लगता है कहाँ पे? बद्रीनाथ टेम्पल में, जिसको बोला जाता है आपका माता मूर्ति का मेला। याद रख लेंगे आप, माता मूर्ति का मेला लगता है आपके बद्रीनाथ टेम्पल में। तो ये बहुत ही सिग्निफिकेंट फेस्टिवल वहाँ का माना जाता है। ठीक है, तो ये हमने बात कर ली बद्रीनाथ टेम्पल के बारे में। ये आप वहाँ की पिक्चर देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर है।
इससे सुंदर तो क्या ही हो सकता है। तो आप ये पिक्चर देख लेंगे, बर्फ़ से ढकी हुई ये पिक्चर है बद्रीनाथ टेंपल की, ठीक है। अगर हम बात करें और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में जहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि जो आप जब बद्रीनाथ जा रहे होते हैं तो आपको रास्ते में इन पांच प्रयाग से होके गुजरना पड़ता है, जो कि उत्तराखंड के पांच प्रयाग इनको बोला जाता है। तो आपको इनसे होके गुजरना पड़ता है। तो लगे हाथों पांचों प्रयाग याद कर लेते हैं। तो याद कैसे करेंगे आप, मैप के थ्रू आप अपने इमेज सेट करेंगे। इसका आप स्क्रीनशॉट लेना चाहेंगे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो हम याद कर लेते हैं इसको फ़िलहाल। यहाँ यहाँ पे है आपका यमुनोत्री ग्लेशियर, यमुनोत्री ग्लेशियर, और यहाँ पे है आपका सतोपंथ ग्लेशियर, ठीक है। बद्रीनाथ हमने बात कर ली कि कौन सी नदी के किनारे है, अलकनंदा नदी के किनारे, ठीक है। तो अलकनंदा नदी आपकी कहाँ से निकलती है, आपके सतोपंथ ग्लेशियर से, और यमुना तो आपको पता है यमुनोत्री ग्लेशियर से, ठीक है। तो यहाँ से आपकी अलकनंदा निकलते हुए आएगी सतोपंथ ग्लेशियर से, रास्ते में आके अलकनंदा नदी को धौली गंगा ज्वाइन कर लेती है, कहाँ पे, विष्णु प्रयाग में। तो विष्णु प्रयाग में कौन कौन नदियों का संगम है, अलकनंदा और धौली गंगा। अलकनंदा को हम पूरे यहाँ आगे तक लेके चलेंगे, तो यहाँ से अलकनंदा और आगे आएगी, यहाँ पे धौली गंगा ने ज्वाइन कर लिया, अब ये और आगे आएगी, यहाँ पे इसको नंदाकिनी ज्वाइन करती है, कहाँ पे, नंद प्रयाग में। तो ये तो याद करना भी ईजी है, नंदाकिनी नंद प्रयाग में। फिर यहाँ से अगेन धौली अलकनंदा और आगे आएगी, रास्ते में मिलती है पिंडार गंगा, जो कि कहाँ पे मिलेगी, कर्णप्रयाग में, ठीक है। यहाँ से फिर आपकी अलकनंदा और आगे और आगे आएगी और आपके केदारनाथ, जो कि मंदाकिनी रिवर के किनारे है, मतलब यहाँ से आपकी मंदाकिनी रिवर आएगी, यहाँ से आपकी अलकनंदा आ रही है, और ये दोनों कहाँ पे मिलेंगे, रुद्रप्रयाग में, ठीक है। फिर आपकी अलकनंदा और आगे आएगी, यहाँ से आपकी गंगोत्री से भागीरथी नदी निकलती है, कहाँ पे मिलेगी, देवप्रयाग में। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। आपकी गौमुख यहाँ पे एक ग्लेशियर है जहाँ से निकलती है भागीरथी नदी। बहुत बच्चों को कन्फ्यूजन होती है कि गंगा नदी निकलती कहाँ से बेसिकली, तो वो कॉन्सेप्ट मैं आपका क्लियर करते हुए चलती हूँ। यहाँ पे आपका यहाँ पे है, मैंने बात कर दी गंगोत्री ग्लेशियर, ठीक है। यहाँ से कौन सी नदी निकलती है बेसिकली, भागीरथी नदी। और यहाँ से हमने बात करी थी कि अलकनंदा निकलती है। अब जब भागीरथी यहाँ से आती है, यहाँ से अलकनंदा आती है, ये दोनों देवप्रयाग में मिलते हैं, तो देवप्रयाग में आगे बढ़ने के बाद इसको गंगा बोला जाता है। तो बेसिकली कॉन्सेप्ट यही है, गंगा नदी डायरेक्टली गौमुख से नहीं निकलती, लेकिन जो भागीरथी नदी होती है वो गौमुख से निकलती है, और जब वो अलकनंदा को ज्वाइन कर लेती है तब इसको गंगा बोला जाता है, ठीक है। तो ये था, ये आप मैप याद कर लेंगे। तो अब हम बात कर लेते हैं केदारनाथ टेम्पल के बारे में, यानी कि केदारनाथ धाम के बारे में। आपका जो केदारनाथ टेम्पल है वो अगेन एक हिंदू टेम्पल है, जो कि डेडिकेटेड है लॉर्ड शिवा को। यहाँ पे बेसिकली हुआ क्या था, जो हमारे आदि गुरु शंकराचार्य जी हैं उन्होंने अपनी शरीर त्यागा था, यानी कि उनका यहाँ पे समाधि स्थल है, तो इसीलिए ये फेमस है आपका केदारनाथ धाम, ठीक है। इसके बारे में अगर हम बात करें कहाँ पे ये प्रेजेंट है, बहुत सिंपल चीज़ है, उत्तराखंड में मतलब इंडिया के उत्तराखंड में ये प्रेजेंट है, ठीक है। अगर हम बात करें अगेन यहाँ पे भी सेम क्या होता है, आपके छः महीने के लिए कपाट खोले जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी भारी बर्फबारी होती है तो छः महीने के लिए यहाँ के कपाट बंद रहते हैं। लेकिन जो छः महीने के लिए यहाँ के कपाट बंद रहते हैं उस टाइम पे होता क्या है, जो भगवान शिव की डोली है उसको ऊखीमठ ले जा ले जाया जाता है, ठीक है। और ऊखीमठ में भगवान शिव की अगले छः महीने के लिए वहाँ पे पूजा होती है। तो ये हमने बात कर ली कि कब इसका कपाट खुलते हैं, कब इसके बंद होते हैं, मतलब अप्रैल लास्ट में खुलेंगे, जैसे आपके बद्रीनाथ में हमने पढ़ा था वैसे ही आपका केदारनाथ में होगा। अगर आपको केदारनाथ जाना है तो रास्ते में आपको 22 किलोमीटर का एक पूरा ट्रैक होता है जो कि गौरीकुंड से होते हुए जाता है, उसको आपको पार करना होता है, मतलब उस ट्रैक पे आपको चलना होता है, ठीक है। एक आपदा के बारे में आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा जो कि हुई थी 2013 में, मतलब 16 और 17 जून 2013 में ये एक आपदा आई थी। बहुत ही भयानक ट्रेजेडी थी, मतलब एक बाढ़ आई थी और उसमें बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई थी, बहुत सारी चीज़ें मतलब डिस्ट्रक्ट हो गई थी, डिस्टर्ब हो गई थी, लेकिन अब फाइनली रिकन्स्ट्रक्ट हो चुका है। तो अब बहुत ही अच्छा है, मतलब केदारनाथ आप जा सकते हैं घूमने अगर आपका मन है। यह है केदारनाथ धाम यानी केदारनाथ मंदिर की एक सुंदर सी फ़ोटो। और ये हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, अभी लास्ट मंथ आदि गुरु शंकराचार्य की जो मूर्ति है जो कि है आपकी 12 फीट ऊंची, ठीक है। ये फैक्ट आप याद रख लेंगे, 12 फीट ऊंची है ये उनकी प्रतिमा है आदि गुरु शंकराचार्य की। ये मोदी मतलब मोदी जी ने इनॉग्रेट करी है लास्ट मंथ, ठीक है। तो ये हमने बात कर ली अपने केदारनाथ और बद्रीनाथ दोनों धाम के बारे में। अब आ जाते हैं हमारे क्वेश्चन पे जो कि मैंने आपको पूछा था। क्वेश्चन क्या था कि लास्ट तीर्थंकर कौन रहे हैं जैनिज्म के, तो इसका आपका आंसर क्या हो जाएगा, महावीर स्वामी, ठीक है। और जैसे हमने बात करी थी ऋषभदेव, ये थे आपके पहले तीर्थंकर, ठीक है। पहले आपके ऋषभदेव हुए और आखिरी आपके महावीर स्वामी हुए। महावीर स्वामी का अगर हम बचपन का नाम जानेंगे तो इनका बचपन का नाम क्या था, वर्धमान इनका बचपन का नाम था, तो ये भी आप ध्यान रख लेंगे। बाकी आज की वीडियो में इतना ही था, और इम्पॉर्टेंट जानकारी के लिए आप जुड़े रहिए Pathshala Rishikesh के साथ। Thank you so much.